Hello friends, you are most welcome in our YouTube channel Rahul Walia Learning Hub. और B.Ed first year की इन वीडियोस को आगे बढ़ाते हुए हम आज के लेक्चर एट में जो शुरू करने जा रहे हैं वो है policy framework of education in post independent period. ये यूनिट थर्ड है, contemporary India and education. ये आपका फर्स्ट पेपर होता है, contemporary India and education unit third. और स्वतंत्रता के पश्चात जो शिक्षा का नीतिगत ढांचा है उसको हम पढ़ रहे हैं। यूनिट थर्ड में इससे पहले मैं आपको पढ़ा चुका हूँ secondary education commission, Radhakrishnan commission, वहाँ तक हमने पढ़ा है। आज की जो हम शुरुआत करने जा रहे हैं वो राष्ट्रीय शिक्षा आयोग उन्नीस सौ चौंसठ से छियासठ से करने जा रहे हैं। राष्ट्रीय शिक्षा आयोग लाया गया था उन्नीस सौ चौंसठ से छियासठ के बीच। इसके बारे में हम यहाँ से वीडियो की शुरुआत करेंगे और इससे पहले हम वीडियो को शुरुआत करते हैं तो आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। अब आगे बढ़ते हैं, राष्ट्रीय शिक्षा आयोग उन्नीस सौ चौंसठ से छियासठ। डॉक्टर डी एस कोठारी इस आयोग के अध्यक्ष थे, इसलिए इसे कोठारी आयोग के नाम से भी जाना जाता है। यह आयोग उनतीस जून उन्नीस सौ छियासठ को शिक्षा और राष्ट्रीय विकास के रूप में प्रस्तुत किया गया था। इस रिपोर्ट में छह सौ बानवे पृष्ठ हैं जो तीन घंटों में तीन खंडों में विभाजित हैं। अब प्रशासन और वित्त के संबंध में सुझाव पढ़ते हैं। प्रशासन और वित्त का मतलब होता है फाइनेंस, पैसा कहाँ से आएगा, कितना आएगा, कौन इसकी देखरेख करेगा। इस सिस्टम को जब हम लागू करेंगे तो इस सिस्टम को कौन देखरेख करेगा, इसमें पढ़ेंगे। तो शिक्षा सलाहकार एवं शिक्षा सचिव के पद पर उत्तम अनुभवी व्यक्तियों को रखा जाए, ये सुझाव दिए गए। कैब को अधिक शक्ति सौंपी जानी चाहिए, यानी कैब, कैब की जो पावर है, इसके अधिकार है, इसके राइट्स हैं, वो बढ़ाए जाने चाहिए। स्कूली शिक्षा की जिम्मेदारी एन सी ई आर टी को सौंपी जाए। केंद्र सरकार को शिक्षा के लिए अपने बजट में न्यूनतम छः प्रतिशत आवंटित करना चाहिए। राज्य सरकार को भी शिक्षा के लिए अधिक धन आवंटित करना चाहिए। मतलब जो गवर्नमेंट का बजट होता है सरकार का, उसमें छः प्रतिशत तो केंद्र सरकार को योगदान देना चाहिए शिक्षा के लिए, और राज्य सरकार को भी अपने बजट से बहुत सारा बजट शिक्षा के लिए निकालना चाहिए। निजी स्रोतों से आर्थिक सहायता लेनी चाहिए। निजी स्रोत भी बहुत सारे के होते हैं, जैसे बहुत सारे कंपनीज होती हैं, प्राइवेट कंपनीज, तो उनसे हम एजुकेशन के नाम पे पैसा ले सकते हैं, कलेक्शन कर सकते हैं, उन पे टैक्स में छूट कर सकते हैं जो पैसा वो देंगे। तो बहुत सारे तरीके होते हैं इस तरह के पैसे को यूज करने के। नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। शिक्षा योजना के संबंध में सुझाव।
कुल शिक्षा बजट का दो बटा तीन सामान्य शिक्षा पर खर्च किया जाना चाहिए, जबकि एक बटा तीन उच्च शिक्षा पर खर्च किया जाना चाहिए। इन्होंने कहा है कि जो शिक्षा के लिए बजट निकालेंगे उसमें से दो तिहाई हिस्सा तो सामान्य शिक्षा पर खर्च हो और उसका तीन में से एक भाग किस पे खर्च हो, वो उच्च शिक्षा के लिए, हायर एजुकेशन के लिए खर्च होना चाहिए। राज्य सरकार और स्थानीय निकायों को संयुक्त रूप से स्कूली शिक्षा की देखभाल करनी चाहिए, जबकि उच्च शिक्षा की योजना राज्य और केंद्र सरकार द्वारा बनाई जानी चाहिए। जो नॉर्मल एजुकेशन है, हमारी जनरल एजुकेशन है, उसको गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट देखे और जो हमारे स्थानीय डिस्ट्रिक्ट डिपार्टमेंट है उसको वो देखे, जबकि जो हायर एजुकेशन है वो सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट को मिलजुल करके देखनी चाहिए। तो शिक्षा सात से चौदह वर्ष की आयु वर्ग के लिए निःशुल्क और अनिवार्य होनी चाहिए। सात से चौदह वर्ष के बच्चों के बच्चों के लिए बिल्कुल अनिवार्य शिक्षा होनी चाहिए और निःशुल्क होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि कोई बच्चा पैसे की वजह से फीस नहीं दे पा रहा है और उसको पढ़ाएंगे नहीं हम, ठीक है ना, उसको देना चाहिए। आगे चलते हैं, इसमें शिक्षा की संरचना के संबंध में सुझाव। पूर्व प्राथमिक शिक्षा एक से तीन वर्ष की अवधि की होनी चाहिए। पूर्व प्राथमिक शिक्षा एक से तीन वर्ष की अवधि की होनी चाहिए। पूर्व प्राथमिक शिक्षा कौन सी है? प्राथमिक शिक्षा के से जो पहले ली जाती है, जैसे कि नर्सरी, एलकेजी, यूकेजी की हम बात करते हैं तो ये वो वाली शिक्षा है। दो कनिष्ठ प्राथमिक शिक्षा चार से पाँच वर्ष की अवधि की हो। नंबर दो पॉइंट है इसका, कनिष्ठ प्राथमिक शिक्षा चार से पाँच वर्ष की अवधि की होनी चाहिए। और तीसरा पॉइंट है, वरिष्ठ प्राथमिक शिक्षा की अवधि तीन से चार वर्ष की होनी चाहिए। माध्यमिक शिक्षा दो वर्ष की अवधि की हो। ये कहा था kothari commission ने। ये kothari commission की सिफारिश थी कि जो शिक्षा की, जो हमारी एजुकेशन की स्ट्रक्चर है वो इसके अकॉर्डिंग होनी चाहिए। स्नातक कला, विज्ञान और वाणिज्य की अवधि, जो स्नातक की जो अवधि है वो तीन स्ट्रीम में हो सकती है। कला जिसको आर्ट कहते हैं जैसे बीए, विज्ञान यानी बीएससी और वाणिज्य यानी बीकॉम, ठीक है ना। तो स्नातक जो हो वो तीन वर्ष के लिए होना चाहिए, जबकि इंजीनियरिंग और चिकित्सा की अवधि तीन से चार वर्ष होनी चाहिए। इंजीनियरिंग में बीटेक वगैरह आता है, बीटेक की कई ब्रांच होती हैं, इलेक्ट्रिकल, सिविल, कंप्यूटर साइंस आज की डेट में चल रही है। और ऐसे ही डॉक्टरी जो चिकित्सा है उसका जो कोर्स होना चाहिए वो कम से कम चार वर्ष का होना चाहिए। वैसे भी आप जानते हैं कि जो एमबीबीएस का कोर्स होता है वो पाँच साल का होता है, ठीक है ना। नेक्स्ट चलते हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन कितने साल का होना चाहिए? पोस्ट ग्रेजुएशन दो से तीन साल की अवधि का होना चाहिए। पीजी जो मास्टर्स डिग्री है वो दो से तीन साल की अवधि की होनी चाहिए। नेक्स्ट स्लाइड पे चलेंगे।
राष्ट्रीय शिक्षा आयोग के गुण क्या थे, अब इसके गुणों के बारे में पढ़ेंगे। इसके मेरिट्स जिसको कह सकते हैं हम, merits of national education commission. तो राष्ट्रीय शिक्षा आयोग के गुण क्या थे? सात से चौदह आयु वर्ग के लिए निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा, इसका सबसे अच्छा पॉइंट है कि सात से चौदह वर्ष के आयु के बच्चों के लिए निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा, उनको पढ़ाना ही पढ़ाना है चौदह वर्ष तक वो गवर्नमेंट पढ़ाएगी और आठवीं तक की पढ़ाई जो है, जूनियर हाई स्कूल तक की पढ़ाई जो है उनके लिए फ्री होगी। तीस प्रतिशत युवाओं के लिए उच्च शिक्षा हो, कम से कम जितने बच्चे पढ़ रहे हैं, सपोज कीजिए सौ बच्चे पढ़ रहे हैं तो सौ में से तीस बच्चे हायर एजुकेशन के लिए जाएं। वो कोई चाहे वो बीए करें, चाहे वो master sorry bachelor in art करें, बैचलर इन साइंस करें, बैचलर इन कॉमर्स करें, कुछ भी करें, लेकिन सौ में से तीस बच्चे जाने चाहिए। समय के साथ शिक्षा के व्यापक उद्देश्य है, उच्च शिक्षा के उत्थान पर जोर, कृषि शिक्षा की उचित नीति, विज्ञान शिक्षा पर जोर, शिक्षक प्रशिक्षण से संबंधित उचित सुझाव। यहाँ पे इन्होंने क्या किया कि शिक्षक प्रशिक्षण को स्टार्ट कर दिया, टीचर्स ट्रेनिंग को स्टार्ट कर दिया। यहाँ पे टीचर ट्रेनिंग की शुरुआत कोठारी कमीशन से हुई थी। इसमें ही सोचा गया था कि कहीं ना कहीं हमारे टीचर जो हैं वो भी प्रशिक्षित होने चाहिए, वो ट्रेन होने चाहिए। शिक्षा के अवसर की समानता, शिक्षा के अवसर हर व्यक्ति को समान रूप से मिले, ठीक है ना, ये जातिगत और या कोई और तरह का भेदभाव नहीं होना चाहिए। अब राष्ट्रीय शिक्षा आयोग के दोष भी होते हैं, किसी चीज़ के गुण होते हैं तो उसके दोष भी होते हैं, उसके डिमेरिट्स भी होते हैं। ओके, अब इसके डिमेरिट्स क्या हैं? शिक्षा की अव्यवस्थित संरचना, राष्ट्रीय शिक्षा के नाम पर मजाक, शिक्षा के विस्तार के बारे में विरोधाभासी विचार, दोषपूर्ण भाषा नीति, माध्यमिक शिक्षा के बारे में विरोधाभासी विचार, ये सब इसके अवगुण थे, दोष थे। नेक्स्ट स्लाइड पे चलेंगे। राष्ट्रीय शिक्षा नीति, अब वो था राष्ट्रीय शिक्षा आयोग, लेकिन अब आती है राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी। ये उन्नीस सौ छियासी में राष्ट्रीय शिक्षा नीति आई थी। इसमें क्या था, इसे पीएम राजीव गांधी के समय पेश किया गया था। हमारे एक यंग प्राइम मिनिस्टर थे राजीव गांधी, उनके टाइम पे इसको पेश किया गया था। इसे मई उन्नीस सौ छियासी में प्रस्तुत किया गया था, इसका नाम ही उन्नीस सौ छियासी है, तो उन्नीस सौ छियासी में ये आई थी। यह बारह भागों और एक सौ सत्तावन परिच्छेदों में विभाजित है। इस नीति की संरचना ten plus two plus three थी। Ten plus two plus three क्या होता है? क्लास टेन तक टेन क्लासेस होनी चाहिए, प्लस टू यानी जो सीनियर सेकेंडरी है वो इलेवेंथ और ट्वेल्थ है उसमें दो क्लास होनी चाहिए, और प्लस थ्री का मतलब है ग्रेजुएशन तीन साल की होनी चाहिए। तो इस नीति की मुख्य विशेषताएं पढ़ेंगे। राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी की मुख्य विशेषताएं क्या थी? सभी वर्गों के लिए समानता, तकनीकी और प्रबंधन शिक्षा पर बल दिया गया था। यहाँ पे टेक्निकल एजुकेशन पर फोकस किया गया था।
मैनेजमेंट एजुकेशन पर फोकस किया गया था। पूरे देश के लिए एक शिक्षा नीति थी। इस नीति में शिक्षकों के महत्व को स्वीकार किया गया है। भारी मात्रा में धन की समस्या की व्यवस्था की गई थी, धन की व्यवस्था की गई थी और प्रबंधन को राष्ट्रीय स्तर, राज्य स्तर और जिला स्तर में विभाजित किया गया था। जो एजुकेशन सिस्टम था उसको पहले क्या किया गया, उसको राष्ट्रीय स्तर यानी नेशनल से फिर स्टेट और फिर स्टेट से डिस्ट्रिक्ट लेवल पे एजुकेशन का मैनेजमेंट किया गया था। वहाँ पे डिस्ट्रिक्ट लेवल पे बहुत सारे अधिकारियों को बिठाया गया था, ठीक है, इससे इस पे कंट्रोलिंग की जा सके। विज्ञान, गणित की शिक्षा, खेलकूद जैसी स्वस्थ गतिविधियों पर बल दिया गया था। विज्ञान, गणित की शिक्षा और खेलकूद के साथ साथ और अन्य गतिविधियों पर भी बल दिया गया था राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 में। इसके हम इसकी मुख्य विशेषताएं पढ़ सकते हैं यहाँ पे। अब आते हैं कार्य योजना 1986। इसकी कार्य योजना क्या थी उसको पढ़ेंगे एक बार फटाफट से, मेरे पास फटाफट चलिए। प्रारंभिक बाल्यावस्था देखभाल और शिक्षा पर बल दिया गया। प्राथमिक विद्यालय की दशा सुधारने के लिए ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड शुरू किया गया था। प्राथमिक विद्यालयों की दशा सुधारने के लिए कौन सा? ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड। प्राथमिक विद्यालय एक किलोमीटर के दायरे में स्थापित किए गए। जूनियर हाई स्कूल तीन किलोमीटर के दायरे में स्थापित किए गए थे। मतलब हर एक किलोमीटर के दायरे में एक प्राथमिक विद्यालय खोला गया था, प्राइमरी स्कूल पाँचवीं क्लास तक का और जूनियर हाई स्कूल आठवीं क्लास तक का हर तीन किलोमीटर के दायरे में खोला गया था। जहाँ पे नहीं थे वहाँ पे बढ़ाए गए थे। नवोदय विद्यालय की शुरुआत की गई थी राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 के बाद। शिक्षा का व्यवसायीकरण शुरू किया गया था। व्यवसायीकरण कहते हैं कॉमर्सलाइज कॉमर्शियलाइजेशन, पैसे कमाना। शिक्षा को सिर्फ इसलिए नहीं कि हम हमारा ज्ञान बढ़े, बल्कि उससे हम अपनी जीविका कमा सकें, ठीक है ना, इसको इस पर भी बल दिया गया था। छात्रों को उच्च शिक्षा में प्रवेश परीक्षा के माध्यम से प्रवेश दिया जाएगा। अगर आपको हायर एजुकेशन में बीए में प्रवेश लेना है तो उसको आपको प्रवेश परीक्षा देनी होगी, एक एंट्रेंस एग्जाम देना होगा, उसके मार्क्स के आधार पर आपको प्रवेश दिया जाएगा। जिसके मार्क्स अच्छे आएंगे उसको पहले मिलेगा, जिसके नहीं आएंगे तो उसको वो नहीं मिलेगा, ठीक है ना। तो टॉप मेरिट बेस पे किया गया था। तो मुक्त विश्वविद्यालय और दूरस्थ शिक्षा की शुरुआत की गई थी यहाँ पे। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 में सबसे मेन पॉइंट है कि मुक्त विश्वविद्यालय, ओपन स्कूलिंग, ओपन स्कूलिंग देखा होगा आपने, बहुत सारे बोर्ड हैं ओपन स्कूलिंग, और दूरस्थ शिक्षा डिस्टेंस एजुकेशन की शुरुआत की गई थी। आप देख सकते हैं इग्नू है एक हमारे पास, Indira Gandhi national open university है। तो ये घर बैठे बैठे ही आपको डिस्टेंस एजुकेशन देती है। आप पढ़ाई करके आप वहाँ पे जा करके कभी कभार आपकी संडे वगैरह में क्लास चलती है और उसके बाद भी आप एग्ज़ाम दे करके अपनी पढ़ाई कर सकते हैं। ये बिल्कुल रेगुलर मानी जाती है।
ग्रामीण विश्वविद्यालयों और संस्थानों का भी पुनर्गठन किया गया। अनुसंधान और विकास हुआ इसमें। महिला समानता के लिए शिक्षा, एस सी, एस टी और ओ बी सी की शिक्षा, अल्पसंख्यकों की शिक्षा, विकलांगों की शिक्षा, युवा और खेल, ये सब बातों का उन्नीस सौ छियासी वाली जो हमारी राष्ट्रीय शिक्षा नीति थी उसमें इसका ध्यान रखा गया था। नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी के गुण, इसके अंदर क्या गुण थे, क्या अच्छी बातें थी, उसको पढ़ेंगे एक बार। शिक्षा राष्ट्रीय महत्व का विषय है। शिक्षा की निश्चित संरचना, मुक्त विश्वविद्यालयों की स्थापना की गई थी, एक बेसिक पॉइंट है, मेन पॉइंट है। प्राथमिक शिक्षा के लिए ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड की शुरुआत की गई थी। परीक्षा प्रणाली में सुधार किया गया था। पहले क्या था कि परीक्षा प्रणाली बड़ी हार्ड थी, लेकिन अब उसको धीरे धीरे सॉफ्ट किया गया था। ओके, तकनीकी शिक्षा का उत्थान किया गया, इसमें टेक्निकल एजुकेशन पे फोकस किया गया। शिक्षक शिक्षा में सुधार, टीचर्स को भी एजुकेशन देनी शुरू की गई। बी एड, बी टी सी जैसे कोर्स स्टार्ट किए गए, एम एड जैसे कोर्स स्टार्ट किए गए। ठीक है, अब राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी के दोष पढ़ेंगे। उच्च शिक्षा महंगी हो गई राष्ट्रीय शिक्षा नीति के बाद। प्लस टू पर व्यावसायिक पाठ्यक्रम असफल रहे। प्लस टू लेवल पर जो हमने व्यावसायिक पाठ्यक्रम शुरू किए थे, जैसे कि पॉलिटेक्निक वगैरह, आईटीआई वगैरह हमने शुरू किया था, तो वहाँ पे हम असफल रहे। देश की शिक्षा में एकरूपता नहीं आई। हमने शुरुआत तो की थी कि हम पूरे वन इंडिया या one nation one education system शुरू किया था, लेकिन हम उसमें उसको एक ध्वज के नीचे नहीं ला पाए। तो कुछ स्टेट में भी उसके बावजूद भी अलग अलग प्रकार की शिक्षा रही है, उन्होंने अपनी मर्जी से सिस्टम को चलाया, तो इसमें हम असफल रहे। यहाँ पे नवोदय विद्यालय योजना असफल साबित हुई थी। ब्लैक बोर्ड योजना को ईमानदारी से लागू नहीं किया गया है, ये भी इसका एक फॉल्ट रहा है राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी का। तो ये इसके हमने गुण दोष वगैरह पढ़े हैं, इसकी विशेषताएं पढ़ी हैं और इसमें क्या क्या बेसिक पॉइंट्स थे, बेसिक फीचर्स थी राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी की, वो सब हमने पढ़ा है। तो ये क्वेश्चंस आपका यहाँ पे लॉन्ग और शॉर्ट और वेरी शॉर्ट के रूप में पूछा जा सकता है। तो आप इसको हेडिंग बना करके, और जो मैंने यहाँ पे आपको बताई है ये सब हेडिंग्स हैं, इनके अंदर भी आप बहुत सारी चीज़ें लिख सकते हैं। क्वेश्चंस को जितना लंबा चाहें आप उतना लंबा कर सकते हैं, लॉन्ग कर सकते हैं। नेक्स्ट स्लाइड पे चलेंगे। संशोधित राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी। देखो उन्नीस सौ बानवे में क्या हुआ, उन्नीस सौ छियासी की जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति थी उसमें कुछ इम्प्लीमेंट किए गए थे, अमेंडमेंट किए गए थे। तो वो क्या थे, nep 1986 में यह घोषित किया गया था कि इस नीति के क्रियान्वयन और परिणामों की हर पाँच साल बाद समीक्षा की जाएगी। उन्नीस सौ छियासी की शिक्षा नीति जो थी उसमें यह लिखा गया था कि हर पाँच साल बाद, क्योंकि जनरेशन चेंज होती है, टाइम चेंज होता है, इसलिए शिक्षा के जो रिजल्ट थे, परिणाम थे, उनकी समीक्षा की जाएगी। अगर लग रहा है कि कुछ चेंज करना है तो हम कर सकते हैं। राममूर्ति और जनार्दन रेड्डी समिति की रिपोर्ट के आधार पर सरकार ने अपनी कार्य योजना में कुछ बदलाव किए, क्योंकि राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी में लिखा गया था ये बात कि हम बदलाव करेंगे, तो इसलिए यहाँ पे बदलाव किए गए। संशोधित राष्ट्रीय शिक्षा नीति का दस्तावेज क्या था उन्नीस सौ बानवे में, उसको पढ़ेंगे। इन दो भागों परिचयात्मक, इन दो भागों, भाग वन परिचयात्मक और भाग सेकंड सार और शिक्षा की भूमिका में कोई बदलाव नहीं किया गया है। केवल राष्ट्रीय शिक्षा प्रणाली में ही संशोधन किया गया है। समानता के लिए शिक्षा, इस भाग में ये अलग अलग खंड हैं। जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति बनाई गई थी उन्नीस सौ छियासी में, उसके अलग अलग पार्ट हैं, तो किसमें हमने बदलाव किया किसमें नहीं किया वो यहाँ पे थोड़ा बताया हमने। तो इस भाग में चार संशोधन किए गए, किसमें? समानता के लिए शिक्षा में किए गए। कौन कौन से? राष्ट्रीय साक्षरता मिशन एनएलएम, गरीबी उन्मूलन, राष्ट्रीय एकीकरण, पर्यावरण संरक्षण, छोटे परिवारों के परिवार के मानदंडों, महिला समानता को प्रोत्साहन से जुड़ा होगा। ठीक है ना। नेक्स्ट चलते हैं आगे। भाग पांच में सात संशोधन किए गए। अब भाग पांच में जो सात संशोधन किए वो क्या है? प्राथमिक विद्यालयों में नियुक्त पचास प्रतिशत शिक्षक महिलाएं होंगी, ये संशोधन किया गया। अपर प्राइमरी में भी ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड योजना लागू की जाएगी। पहले क्या था, ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड योजना जो थी वो प्राइमरी स्कूल में की गई थी, यहाँ पे हमने अपर प्राइमरी में भी उसको शुरू कर दिया। वर्ष दो हज़ार तक मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा के लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए राष्ट्रीय मिशन शुरू किया जाएगा। लड़कियों, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति के बच्चों पर जोर दिया जाएगा। लड़कियों पर भी, एससी के बच्चों पर भी, एसटी के बच्चों पर भी उनकी एजुकेशन को, उनको एजुकेट करने के लिए जोर दिया जाएगा। ओपन लर्निंग सिस्टम को मजबूत किया जाएगा। आगे बढ़ते हैं। अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद को और मजबूत किया जाएगा, ये इसका बेसिक पॉइंट था। शिक्षकों के लिए कोई संशोधन नहीं किया गया है यहाँ पे, उनके किसी सैलरी में स्ट्रक्चर में कोई चेंज नहीं किया गया, उनकी सेवा अवधि में कोई चेंज नहीं किया गया, तो कोई यहाँ पे बदलाव नहीं किया गया शिक्षा नीति में। उन्नीस सौ बानवे में जो लिखित दस्तावेज आया था उन्नीस सौ छियासी शिक्षा नीति के अमेंडमेंट को लेकर के, उसमें शिक्षकों के रूल्स एंड रेगुलेशन में, उनकी सैलरी स्ट्रक्चर में कोई बदलाव नहीं किया गया। राष्ट्रीय आय का छः प्रतिशत से अधिक शिक्षा पर खर्च किया जाएगा। ये एक चीज़ थी कि जो हमारी नेशनल इनकम है, जो हम नेशनल बजट देंगे पर ईयर, उसमें से छः प्रतिशत यानी सौ रुपये में से छः रुपये हम शिक्षा पर खर्च करेंगे। तो ये थी आज की वीडियो यूनिट थर्ड से। आपने इसमें दो टॉपिक पढ़े हैं, राष्ट्रीय शिक्षा नीति बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो अगली वीडियो में फिर मिलते हैं हम, और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।